एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पूछा, पापा मेरी ज़िंदगी की क्या कीमत है? तभी उसके पापा ने कहा, अगर तुम सच में अपनी ज़िंदगी की कीमत समझना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूँ। इस पत्थर को लेकर मार्केट चले जाना और अगर कोई तुम्हें इसकी कीमत पूछे तो कुछ मत कहना, बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना। वो लड़का जल्द ही मार्केट गया। कुछ देर तो वो वहाँ ऐसे ही बैठा रहा। फिर कुछ देर बाद एक बूढ़ी औरत उसके पास आई और उस पत्थर की कीमत पूछने लगी। वो लड़का एकदम चुप रहा। उसने बिना कुछ कहे अपनी दो उंगली खड़ी कर दी। तभी वो बूढ़ी औरत बोली, दो सौ रुपये? ठीक है, इस पत्थर को मैं तुमसे दो सौ रुपये में खरीदूंगी। बच्चा एकदम से हैरान हो गया, एक पत्थर की कीमत दो सौ रुपये? क्योंकि पत्थर अक्सर कहीं पर भी मिल जाते हैं, लेकिन एक पत्थर की कीमत दो सौ रुपये? वो जल्द ही अपने पापा के पास पहुंचा और बोला, पापा मुझे मार्केट में एक बूढ़ी औरत मिली थी और इस पत्थर के दो सौ रुपये देने को तैयार थी। पापा ने कहा, इस बार इस पत्थर को तुम म्यूज़ियम में लेकर जाना और अगर कोई इसकी कीमत पूछे तो कुछ मत कहना, बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना। वो लड़का म्यूज़ियम में गया और वहाँ पर एक आदमी की नज़र उसके हाथ में रखे पत्थर पर पड़ी और तभी उसने उस पत्थर की कीमत पूछी। वो बच्चा फिर से चुप रहा और उसने अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी। तभी वो आदमी बोला, बीस हज़ार रुपये? ठीक है, मैं तुम्हें इस पत्थर के बीस हज़ार देने को तैयार हूँ, ये पत्थर तुम मुझे दे दो। वो लड़का फिर से चौंक गया और जाकर अपने पापा से कहा, पापा म्यूज़ियम में मुझे एक आदमी मिला था और इस पत्थर के बीस हज़ार देने को तैयार था। तभी उसके पापा ने कहा, अब मैं तुम्हें आखिरी जगह भेजने जा रहा हूँ और अब तुम्हें जाना है कीमती पत्थरों की दुकान पर, और अगर वहाँ पर भी कोई इसकी कीमत पूछे तो कुछ मत कहना, बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना। वो लड़का जल्दी से कीमती पत्थरों की दुकान पर गया और उसने देखा कि एक बूढ़ा आदमी था जो काउंटर के पीछे खड़ा था। जैसे ही उस बूढ़े आदमी की नज़र उस पत्थर पर पड़ी, वो एकदम से हैरान हो गया। वो काउंटर से बाहर निकला और तुरंत ही उस बच्चे के हाथ से वो पत्थर छुड़ा लिया और बोला, ओ my God, इस पत्थर की तलाश में मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार दी। कहाँ से मिला ये पत्थर और क्या कीमत है इस पत्थर की और कितना लोगे तुम इस पत्थर के लिए? बच्चा तब भी चुप रहा और अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी। तभी वो बूढ़ा आदमी बोला, दो लाख रुपए? ठीक है, मैं इसके दो लाख रुपए देने को तैयार हूँ, प्लीज़ मुझे ये, तुम ये पत्थर दे दो। उस लड़के को अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। जल्द ही वो अपने पापा के पास गया और बोला, पापा वो बूढ़ा आदमी इसके लिए दो लाख रुपए देने को तैयार है। तभी उसके पापा ने उसे समझाया, क्या तुम अब समझे कि अपने लाइफ की क्या कीमत है? आपकी ज़िंदगी की कीमत इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आप अपने आप को कहाँ रखते हैं। ये आपको तय करना है कि आपको दो सौ रुपये का पत्थर बनना है या दो लाख रुपए का। ज़िंदगी में कई सारे लोग होते हैं जो आपसे बहुत प्यार करते हैं, उनके लिए आप सब कुछ हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपको सिर्फ एक चीज़ के रूप में आपका इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए आप कुछ भी नहीं हो। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपकी ज़िंदगी की कीमत क्या होगी। Thank you. अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए।